mutual fund और investment से जड़े एक और वीडियो में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे Mirai Asset India Opportunities Fund के बारे में ये fund काफी अच्छा performing scheme में से एक रहा है पिछले कई सालों से और ये बिलंग करता है Mirai Asset India AMC को तो आज हम देखते हैं ये fund कैसा है, कौनची category का है ये आप इस scheme में investment करना चाहते हो, तो आप क्या आपको investment करना चाहिए और इस scheme का ratings कैसा है और overall review देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अवजीत और आप देख रहे हैं हमारी YouTube चैनल MoneyXP Mirai Asset India Opportunities Fund के बारे में बात करने से पहले हम लोग बात करेंगे Mirai Asset Mutual Fund के बारे में यदि आप देखेंगे, तो Mirai Asset जो है, ये एक FII है जो इंडिया में presented 2004 से और इन्होंने अपने इंडिया के AMC के जो operations है, वो recently 2007 के बाद अपने operations चालू किया है तो FII जो होते हैं जो इंडिया में जो पैसा इंवेस्ट करते हैं, FII यानि की Foreign Institutional Investors तो वो जो पैसा होता है, उनका काफी ज्यादा amount में ये इंडिया में पैसा लगाते है तो Mirai Asset AMC जो है, ये as a FII ही हमारे इंडिया में काम करता है FII का जो views होता है इंडियन stocks पे, उनका stock picking style जो होता है और उनका stock picking का जो मंत्रा होता है, वो काफी अलग होता है वो इंडिया के growth potential stocks में और जैसे stock जिनका growth potential strong है और fundamental भी उतना ही strong है, ऐसी stock में ही वो invest करते है और काफी smartly investment किया जाता है FII के तरफ से इंडिया में opportunity जिस sector में है, जैसे से stocks में है, जहां कहा opportunity FII को दिपता है वहाँ पे ये लोग investment करते है, तो ये इस skim का motto है, ये skim का objective है इस skim का कुछ खास feature के बारे में बात करेंगे, तो इस skim ने अभी कुछ दिनों पहले ही 5000 करोड का AUM जहें mark है, वो cross किया है, तो काफी अच्छी बात है, ये recently launch हुई skim में से एक है और इतना ज़्यादा popular भी skim नहीं है, बट due to its performance कुछ दिनों पहले, इस skim में अभी investment बहुत ज़्यादा बड़ा है और वो पार किया है 5000 करोड के उपर, तो चलिए देखते हैं इस fund का basic overview कैसा है, जैसे हम लोग बात कर रहे हैं, ये fund बिलॉन करता है मेरा इसेट mutual fund को, ये skim जो है, ये launch हुई थी April 4 2008 में, और इसका जो benchmark है, वो है S&P BSE 200 इसका जो riskometer है, यानि कि ये skim कितनी risky है, ये आप बात करेंगे, तो ये moderately high risk scheme है, ऐसा money control या फिर value research के हिसाब से हम लोग कह सकते हैं, चलिए देखते हैं कुछ investment detail के मामले में, इस skim ने return since inception, यानि कि launch को जो दिया है, वो है 17.62%, इस skim में आप lump sum investment 5000 रुपीस से कर सकते हो, S इस skim का exit load है, वो है 1% यानि कि आपको as a penalty, 1% charge देना पड़ेगा, ये आप इस skim को बेच से हो, या फिर इस skim से बाहर निकलते हो, एक साल, यानि कि 365 days से पहले, तो ये था basic overview, Mirai Asset India Opportunities Fund के बारे में, चलिए देखते हैं, most important factor, इस skim का portfolio कैसा है, कौन से stock में, इस skim ने अत इस skim के बारे में बात करेंगे, तो जैसे हम लोग पहले बात कर रहे थे, ये जो skim है, almost 32% अभी invested है, banking और finance sector में, 10% automotive में, oil and gas में, 9% है, और इसके बाद कुछ आम होंट जाता है, engineering, technology और metal of mining में, तो portfolio का allocation और portfolio तो काफी अच्छा है, इसी के बज़े से skim का performance काफी अच्छा रहा है, जो लिए देखते है, graph देखते है, skim का nifty 50 के साथ कैसा रहा है, ये जो graph है, ये शोग में कर रहा हूँ, आपको piers के comparisons के हिसाब से, तो जो आपको blue में जो line दिख रहा है, वो है skim का graph, और आपको जो yellow में दिख रहा है, वो है nifty 50 का graph, तो आपको देख सकते हैं कि since 2030 जहां से market में perform करना शुरू किया था, अच्छा तरह से outperform करना शुरू किया था, तब ही से skim का performance जो है, वो nifty 50 के ऊपर रहा है, यानि कि nifty 50 ने जो return दिया है, उससे कई ज्यादा आके जाते ह इस skim में return दिया है, यहाँ पर हम लोग आज compare करेंगे Mirai Asset India Opportunity Fund को दो leading fund के साथ, जो है Kotak Select Focus Fund और SBA Blue Chip Fund, इस दोनों ही अपनी category के बहुत यच्छे fund है, तो आज हम compare करेंगे इस skim को इस skim को दो skim के साथ, और देखते हैं कैसा return रहा है पिछले कई सालों में, चलिए शुर focus ने दिया है 25.7%, SBA Blue Chip Fund ने दिया है almost 20%, 19.2%, 2S का देखते हैं क्या रहा है सिनारियो, 2S में Mirai Asset India Opportunities Fund ने दिया है 21.4%, Kotak Select ने दिया है 19.9%, almost 20%, SBA Blue Chip ने दिया है 15.8%, चलिए देखते 3S का सिनारियो क्या है, 3S में Mirai Asset India Opportunities Fund ने दिया है 16.1%, Kotak ने दिया है 16.4% और SBA Blue Chip ने दिया है 14%, 3S की साब से इन प्यून स्किम का परफार्मस का दिया है, 5S का देखते है, 5S में Mirai Asset India Opportunities Fund ने दिया है 21.8%, वही Kotak Select Focus ने दिया है 21.6%, SBA Blue Chip ने दिया है 19.2%, तो All In All यदि हम लोग रिटन देखेंगे तो Mirai Asset India Opportunities Fund इन दोनों स्किम के साथ लीड कर रहा है, यदि हम लोग 1 year, 2 year और 5 year रिटन देखेंगे, इसका यह मतलब नहीं है कि बाकी 2 स्कीम बूरी कर रही है, बट यह स्कीम जो जो Crystal का रेटिंग को ट्रैक करता है, मैं Crystal इसकीम को देता है, 4 Star, काफी अच्छी बात है 5 Star में से 4 Star इसकीम को बिल रहे है, बैर्ली रिशर्च वेबसाइट इसकीम को देता है 5 Star, 5 में से 5 Star और Morning Star भी सिकीम को देता है 5 Star, तो All In All मुझे ये सकीम काफी अच्छी लगी, क्यों भी काफी यूनिक और अच्छा रहता है तो यदि आप एक अनादर अच्छे लीडिंग इनो स्किम के साथ जाना चाहते हो ज़रूर आप इस स्किम के बारे में सोच सकते हो इस स्किम का मैंने वेबसाइट का लिंक आपको दिस्क्रिप्शन में दिया है और आपके जो कोई भी सुझाव एक क्वेश्चन है आप मुझे कमेंट सेक्षन में देश सकते हो अब ज़रूर बताइए मुझे आपको ये वीडियो मेरा कैसा लगा आपको वीडियो पसंद आया होगा मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और आपके दोस्तों और इन्वेस्टर कमेंटर एक साथ जरूर शेयर कीजिए